नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि इतोकोकसिब MR टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, इतोकोकसिब MR टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इतोकोकसिब MR टैबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यहां भी discuss करेंगे कि इतोकोकसिब MR टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Itococcyp MR एक ब्रैंड नेम है Itococcyp MR tablet के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Itococcyp MR tablet के अंदर सौल्ट कमकोजिशन Itococcyp 60 mg और थियोकोलचिकोसाइड 4 mg होता है Itococcyp शरीर में दर्द और सूजन को कम करता है और थियोपोल्चिकोसाइड शरीर की मासपेशियों को रिलाक्स करता है और शरीर की मासपेशियों की जकड़न और मासपेशियों की एन्थन को कम करता है इतोकोक्सिब MR टैबलेट का उप्योग मास्पेशियों के दर्द के इलाज में किया जाता है जैसे कमर में दर्द होने पर, गर्दन में दर्द होने पर, हाथों व पैरों की मास्पेशियों में दर्द होने पर इतोकोक्सिब MR टैबलेट का उप्योग किया जाता है इतोकोकसिब MR टैबलेट शरीर की मासपेशियों की एंथन, मासपेशियों की जक्णन और मासपेशियों के दर्द से राहत दिलाती है इसके अलावा रूमेटोड अर्थराइटिस और औस्टियो आर्थराइटिस होने पर भी जोडों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी इतोकोकसिब MR टैबलेट का उप्योग किया जाता है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में इतोकोकसिब MR टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में इतोकोकसिब MR टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, वचा पर खुजली होना, वचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना, नीन अधिक आना, सिर्छ चक्राना और लिवर इंजाइम बढ़ सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में इतोकोक्सिब एमार टैबलेट को लेने से किड्मी वर लिवर डैमेज हो सकती है और शरील में खून की कमी हो सकती है इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक इतोकोकसिब MR टैबलेट का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की इतोकोकसिब MR टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। इतोकोकसिब MR टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। इतोकोकसिब MR टैबलेट को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इतोकोकसिब MR टैबलेट को लगातार साथ दिन से अधिक लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर इतोकोकसिब MR टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना इतोकोकसिब MR टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए इतोकोकसिब MR टैबलेट का सेवन करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है। इतोकोकसिब MR टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में इतोकोकसिब MR टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को इतोकोकसिब MR टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इतोकोकसिब MR टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं